दोस्तों, आज हम बिना चीनी, बिना चाशनी, बिना मावा के बहुत ही ज़्यादा टेस्टी, हेल्दी, मुंह में घुलने वाली काजू कतली बनाएंगे। काजू कतली एक ऐसी मिठाई है जो बच्चे बड़े सभी को बहुत पसंद है, लेकिन मार्केट में इसको ख़रीदने जाएंगे तो ये पंद्रह सौ रुपये में एक किलो मिलती है और किसी बड़े ब्रांड की काजू कतली ख़रीदेंगे तो वो पंद्रह सौ रुपये से ज़्यादा महंगी मिलेगी। लेकिन आप मेरे इस वीडियो को देखकर काजू कतली बनाएंगे तो बहुत ही सस्ते में और आसान तरीके से बाज़ार से भी ज़्यादा टेस्टी और हेल्दी काजू कतली बना सकते हैं। काजू कतली बनाने का ये तरीका इतना आसान है कि मैं हंड्रेड परसेंट गारंटी लेती हूँ कि आपने काजू कतली बनाने का इससे आसान तरीका नहीं देखा होगा। इसको व्रत में भी खा सकते हैं और इस काजू कतली की खास बात यह है कि आप इसको बिना फ्रिज में रखे एक महीने तक स्टोर करके रख सकते हैं, ये ख़राब नहीं होगी। नमस्ते दोस्तों, स्वागत है आपका Rao Manju Kitchen में। तो चलिए इसे बनाना शुरू करते हैं। काजू कतली बनाने के लिए सबसे पहले पैन में डालेंगे एक कप काजू। ये वज़न में 150 ग्राम है। काजू आप अपने हिसाब से कम या ज़्यादा भी ले सकते हैं, जितने आपको काजू कतली बनानी हो। गैस को मीडियम फ्लेम पर रखकर अब इनको भून लेंगे। आप काजू को बिना भुने भी काजू कतली बना सकते हैं, लेकिन इनको हल्का सा भून लेंगे तो काजू में जो नमी होगी वो भी ख़त्म हो जाएगी और हमारी काजू कतली लंबे टाइम तक चलेगी, ख़राब नहीं होगी। काजू की बर्फ़ी खाने में तो टेस्टी लगती है, ये हेल्दी भी बहुत है। रोज़ थोड़े से काजू खाने से कैल्शियम, जिंक और मैग्नीशियम की कमी को पूरा किया जा सकता है, क्योंकि काजू में protein, fibre, antioxidant, iron, folate, magnesium, phosphorus, selenium और कैल्शियम होता है, जो हमारी बॉडी के लिए बहुत ही ज़्यादा फ़ायदेमंद है। लेकिन काजू को बहुत ज़्यादा मात्रा में भी नहीं खाना चाहिए, क्योंकि इसकी तासीर गर्म होती है। वैसे भी कितनी भी ज़्यादा पौष्टिक चीज़ हो, उसको यदि ज़रूरत से ज़्यादा मात्रा में खाएंगे तो उसके साइड इफ़ेक्ट हो सकते हैं। काजू को बहुत ज़्यादा नहीं भूनना है। आपको जब ऐसा लगे कि इनकी नमी ख़त्म हो गई है तभी तक इनको भूनना है। अब गैस को बंद कर देंगे और इनको थाली में निकाल लेंगे। इनको अब अच्छे से ठंडा कर लेंगे। थोड़ी देर में ही काजू अच्छे से ठंडे हो गए। काजू को अच्छे से ठंडा करना है। अब लेंगे मिक्सी का जार, इसमें ये काजू डाल देंगे। काजू को पीसते टाइम एक बात का ध्यान ज़रूर रखना है कि मिक्सी को लगातार चलाकर काजू को नहीं पीसना है। यदि मिक्सी को लगातार चलाकर काजू को पीसेंगे तो काजू में से इनका तेल अलग हो जाएगा और काजू चिपचिपे हो जाएंगे। तो काजू को पीसते टाइम मिक्सी को एक सेकंड चलाना है, उसके बाद बंद करना है, फिर एक सेकंड चलाना है, फिर मिक्सी को बंद करना है। ऐसे ही चार से पाँच बार मिक्सी को रोक रोक कर चलाना है।
ये देखिए, हमने मिक्सी को रोक रोक कर काजू को पीसा है तो काजू का पाउडर बिल्कुल सूखा सूखा है। यदि मिक्सी को लगातार चलाकर इनको पीसते तो ये पाउडर गीला हो जाता। हमने काजू को वैसे तो बिल्कुल बारीक पीसा है, लेकिन इसमें काजू के थोड़े छोटे छोटे दाने रह गए हैं, तो अब इनको छलनी में डालकर छान लेंगे। दोस्तों, आप लोगों से छोटी सी रिक्वेस्ट है, आप मेरे चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब करके मुझे सपोर्ट ज़रूर करना। और यदि आपने मेरे चैनल को पहले से ही सब्सक्राइब कर रखा है तो आपका तहे दिल से बहुत बहुत धन्यवाद। ये देखिए, काजू के काफ़ी सारे छोटे छोटे टुकड़े रह गए हैं, तो इनको दोबारा से पीस लेंगे, इसको भी छान लेंगे। ये देखिए, ये एक डेढ़ चम्मच के करीब काजू के छोटे छोटे टुकड़े बच गए हैं, तो इनको हलवे में या खीर में डाल देंगे। अभी इनको साइड में रख देंगे। ये काजू का पाउडर अब बिल्कुल बारीक है, इसकी काजू कतली बहुत अच्छी बनेगी। और अब पैन में डालेंगे दो बड़े चम्मच देसी घी। इस मिठाई को बनाने के लिए देसी घी लेना है। घी जब गर्म हो जाएगा तो अब इसमें डालेंगे एक कप गुड़। गुड़ को मैंने छोटा छोटा तोड़ लिया। ये वजन में 150 ग्राम है। हमने काजू भी 150 ग्राम लिए हैं तो गुड़ भी 150 ग्राम ही लेना है। गैस को मीडियम फ्लेम पर रखकर अब गुड़ को गर्म कर लेंगे। गुड़ को बहुत ज़्यादा नहीं पकाना है। गुड़ जब अच्छे से पिघल जाएगा तभी तक इसको गर्म करना है। बाज़ार में जो काजू कतली मिलती है ना, उसको चीनी की चाशनी बनाकर बनाया जाता है, जो सेहत के लिए ज़्यादा अच्छी नहीं होती। लेकिन हम गुड़ से ये काजू कतली बना रहे हैं तो ये सेहत के लिए बहुत ही ज़्यादा फ़ायदेमंद है। और चीनी की चाशनी बनाकर काजू कतली बनाते हैं तो काफ़ी लोगों को ये ही नहीं पता है कि चाशनी एक तार की बनानी है या फिर दो तार की। लेकिन आज हम जिस तरीके से ये काजू कतली बना रहे हैं, इसमें चाशनी बनाने का कोई झंझट ही नहीं है। थोड़ी देर में जब गुड़ अच्छे से पिघल जाएगा तो अब गैस को बंद कर देंगे और अब इसमें ये काजू का पाउडर डाल देंगे जो हमने बना कर रखा है। इसको भी अच्छे से मिला देंगे। मैं आपको दोबारा से बोल रही हूँ, गुड़ जब अच्छे से पिघल गया था तभी मैंने गैस को बंद कर दिया था। हमने अब गैस को जला नहीं रखा है, बिना गैस जलाए काजू को गुड़ में मिक्स कर रहे हैं। 150 ग्राम काजू में हमने 150 ग्राम ही गुड़ डाला है, तो ये मीठा बिल्कुल परफेक्ट है। लेकिन मीठा आप अपने हिसाब से कम या ज़्यादा भी कर सकते हैं। थोड़ी देर में ही काजू गुड़ में अच्छे से मिक्स हो गया, तो अब इसको बटर पेपर पर निकाल लेंगे। बटर पेपर के ऊपर थोड़ा सा घी मैंने पहले से ही लगा रखा है।
अब इसको प्लेन कर देंगे। इसकी लेयर बहुत ज़्यादा मोटी नहीं रखेंगे और कोशिश करना कि इसकी शेप चौकोर रखें, यानी कि इसकी स्क्वायर शेप रहेगी तो ज़्यादा अच्छा है। मैंने इस काजू कतली के मिक्सचर को बटर पेपर पर निकाला है, लेकिन आप थाली को या प्लेट को उल्टा करके उसके ऊपर भी ये काजू कतली का मिक्सचर निकाल सकते हैं। इस काजू कतली का अपना ही टेस्ट बहुत अच्छा है, तो इसके ऊपर वैसे तो कुछ भी लगाने की ज़रूरत नहीं है, लेकिन मैं इसके ऊपर थोड़ा सा सिल्वर वर्क लगाऊंगी ताकि हमारी काजू कतली दिखने में और भी अच्छी लगे। ये अभी काफ़ी गर्म है तो इसको हल्का सा ठंडा कर लेते हैं, उसके बाद ही इसको काटेंगे। थोड़ी देर में ये हल्की सी ठंडी हो गई तो अब इसको काट लेंगे। आप इसको अपने हिसाब से किसी भी शेप में काट सकते हैं, लेकिन मैं बाज़ार में जो काजू कतली मिलती है ना वैसे ही डायमंड शेप में काटूंगी। एक बार आप इस तरीके से बिना चीनी बिना चाशनी के काजू कतली बनाकर ज़रूर देखना, ये वाकई में बहुत ज़्यादा टेस्टी बनती है। ये लीजिए, अब हमारी बहुत ही ज़्यादा टेस्टी सॉफ्ट सॉफ्ट मुंह में घुलने वाली काजू कतली तैयार है। आपको ये काजू कतली बनाने का तरीका ज़रा सा भी पसंद आया हो तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब करके मुझे सपोर्ट ज़रूर करना। वीडियो को लाइक और शेयर भी करना अपने दोस्तों में। मुझे अपना कीमती समय देने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।